चलिए फ्रेंड, बनाते हैं पपीते की सब्ज़ी। सबसे पहले हम ऊपर जाकर छत पर पपीता तोड़ कर लाते हैं। अब तो पपीता हमने तोड़ लिया है और धो लिया है। उसके बाद हम पपीते को काटेंगे और उसके बीज निकाल देंगे, छोटे-छोटे स्लाइस बनाएंगे। ये स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छा होता है, पेट के लिए बहुत बढ़िया होता है, डेंगू मलेरिया में सब में काम आता है। पपीता कच्चा भी खाना चाहिए और पपीता सब्जी बनाकर भी आप खा सकते हैं। ये पेट के लिए, जिनका लीवर ख़राब होता है उनके लिए बहुत अच्छा होता है और कब्ज भी दूर करता है। कच्चा पपीता ऐसे सलाद के रूप में खा सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है खाने में। और सुबह सुबह खाइए, सुबह मॉर्निंग टाइम में ये स्वास्थ्य के लिए बहुत बढ़िया रहता है। अब हमने स्लाइस काट दिए हैं इसके और कुकर में हम तेल गरम करेंगे, उसमें थोड़ा सा मेथी डालेंगे, मेथी या जीरा भी डाल सकते हैं आप, और दो मिर्च डालेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्च डाल सकते हैं। ये पपीता हम उसमें भी खा सकते हैं, व्रत में भी, और ऐसे बनाकर भी खा सकते हैं। फिर हमने ये स्लाइस कटे हुए पपीते के इसमें डाल दिए हैं कुकर में और थोड़ा सा भुनेंगे, दो तीन मिनट के लिए इसे भुनेंगे मीडियम फ्लेम पर। पपीता हमारा भुन चुका है। अब हम इसमें सेंधा नमक डालेंगे, थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। आप जो व्रत में नहीं खाते होंगे चीज़ें वो मत डालिएगा। और थोड़ा सा हल्दी डालने के बाद में इसे थोड़ा सा चलाएंगे। उसके बाद दो हरी मिर्च डालेंगे इसमें। ये स्वास्थ्य के लिए अच्छी है, लाल मिर्च पेट पेट के लिए गड़बड़ करती हैं, इसलिए पपीता है तो थोड़ा पौष्टिक ही होनी चाहिए सब्जी। व्रत में बहुत बढ़िया रहती है ये खाने में। अब थोड़ा सा चलाएंगे हम इसे, थोड़ा सा भून लेंगे। मीडियम फ्लेम पर भून लिया है हमने, देखिए कलर भी आ चुका है। अब इसमें हम पानी डालेंगे, थोड़ा सा पानी डाल दिया है, अपनी सब सब्जी के अकॉर्डिंग पानी डालना है। फिर इसमें हम तो एक दो मिनट के बाद इसे कुकर को बंद कर देंगे। बंद करने के बाद में दो सीटी लगाएंगे। लीजिए हमारी सब्जी बनकर रेडी है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं खाली पेट में। ये स्वाद स्वादिष्ट तो होती है और खाने में बढ़िया लगती है। और इसे रोटी के साथ भी खा सकते हैं। ऐसे व्रत की सब्जी है। recipe कैसी लगी है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बाय।